हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ आपकी दोस्त नेहा और लेकर आई हूँ आपके लिए फिर से एक न्यू वीडियो। और इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं आ, क्या देखिए, आमूल परिवर्तनवादी उपागम यानी कि radical approach और प्रतीकात्मक अंतःक्रिया सिंबॉलिक इंटरेक्शंस। तो इसके बारे में हम पढ़ेंगे। और जो लोग भी मेरे चैनल को अभी फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, मतलब जिन्होंने भी मेरे चैनल पर पहली बार विजिट किया है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए रेड बटन को क्लिक कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिए। और जिन लोगों ने कर लिया है उनके लिए thank you. और आपके सभी लोगों के जो कमेंट्स मुझे करते हैं उन सभी कमेंट्स के लिए thank you. और बहुत लोगों की रिक्वेस्ट आ रही थी कि मैम आ, आपके जो चैनल पर MA first year, MA second year, तो फ्रेंड्स अभी जो मैंने वीडियो स्टार्ट करी है, मतलब जो नई सीरीज मेरी स्टार्ट हुई है, मैं उन सभी नए व्यूअर्स को बताना चाहती हूँ कि अगर आप मेरी प्लेलिस्ट पर जाएंगे तो आपको वो न्यू सीरीज मिलेगी Fundamental of sociology करके, जो कि फर्स्ट ईयर में भी होती है, यानी कि बीए फर्स्ट ईयर में भी होती है, सेकेंड ईयर में भी होती है। और मेरे चैनल पर आपको आप कम से कम 111 वीडियोज हैं जो कि प्रॉपर Sociology की हैं, जिसमें आपको पूरा सिलेबस मिलेगा नेट का और पीजीटी का, और बहुत सारी वीडियो मिलेंगी। तो जो लोग भी मेरे चैनल पर अभी नए व्यूअर्स हैं उन सभी को मैं बताना चाहती हूँ कि आप मेरे चैनल पर जाइए, मेरी प्लेलिस्ट चेक कीजिए, आपको आपके सभी सवालों का जवाब मिल जाएगा। और वहाँ पर मैंने बहुत सारी वीडियोस डाली हुई हैं जो कि आपके हर एक चाहे वो एमए हो, बीए हो, सबके लिए यूजफुल होंगी। तो जाइए चैनल पर विजिट कीजिए और देखिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। पसंद आए तो वीडियो लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए हम स्टार्ट कर लेते हैं अपनी आज की वीडियो। तो आज हम वीडियो में पढ़ने वाले हैं कि आमूल परिवर्तनवादी उपागम यानी कि radical approach. इससे पहले हमने पढ़ा था, जो लोग भी वीडियो अभी मेरी चैनल पर फर्स्ट टाइम देख रहे हैं मैं उनको बता दूं कि अभी लास्ट वीडियो में चला था प्रघटना शास्त्र यानी कि फेमिनोलॉजी। तो उसके बाद हम पढ़ रहे हैं आमूल परिवर्तनवादी। और ये सारा जो जितना भी ये सारी चीजें हैं ये है परिप्रेक्ष्य यानी कि समाजशास्त्री परिप्रेक्ष्य के चैप्टर के अंतर्गत, ठीक है। तो अब ये जो चैप्टर है ये भी हमारा खत्म हो जाएगा, उसके बाद चलेगा हमारा नेक्स्ट चैप्टर। तो बने रहिए मेरे चैनल पर, और मेरे चैनल को पर जब आप आएंगे तो आपको ऐसी बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत ही अच्छी वीडियोस मिलती रहेंगी आगे भी। तो चलिए हम पढ़ लेते हैं आमूल परिवर्तनवादी उपागम यानी कि radical approach क्या है। तो फ्रेंड्स, जो आमूल परिवर्तनवादी समाजशास्त्र प्रमुखता एवं प्रौद्योगिकी के प्रभाव से जनित सामाजिक स्थिति के विरोध स्वरूप उत्पन्न हुआ। मतलब जो प्रौद्योगिकी के जो प्रभाव हुए समाज में और उनसे जो भी स्थितियां उत्पन्न हुई, जो विरोध की स्थितियां उत्पन्न हुई, उसके स्वरूप, उसके जो अगेंस्ट ये सारी चीज़ें मतलब जो radical aproach है वो उत्पन्न हुई, यानी कि आमूल परिवर्तनवादी सोच उत्पन्न हुई। यह उपागम व्यवस्था का विरोधी एवं परिवर्तन का समर्थक है। जो ये उपागम है, ये व्यवस्था का विरोधी है, मतलब ऐसी जो व्यवस्था जो समाज में अव्यवस्था फैलाती हैं या किसी चीज़ को दबाती हैं, उसका ये समर्थक नहीं है, बल्कि ये उस परिवर्तन का समर्थक है। विरोध मतलब विरोध, जो विरोधी समर्थक होते हैं, उनका समर्थक है। radical अर्थात आमूल परिवर्तनवादी विचारधारा 1967 में अमेरिकन सोशियोलॉजिकल एसोसिएशन की वार्षिक बैठक में उभर कर सामने आई। कब? अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि कब, तो 1967 में सोशियोलॉजिकल एसोसिएशन की वार्षिक बैठक में, ठीक है। तो बढ़ते हम आगे। युद्ध या संघर्ष को आमूल परिवर्तनवादी विचारधारा का आधार माना गया और यह स्पष्ट किया गया कि इसी के माध्यम से परिवर्तन संभव है। मतलब जो ये जो परिवर्तनवादी उपागम यानी कि radical aproach जो उभर कर सामने आई, वो सिर्फ़ इसलिए आई कि जो ये संघर्ष या मतलब जो भी चीजें अव्यवस्था समाज में फैलाती हैं, उससे जो चीजें हमें, उसमें जो परिवर्तन होते हैं, उसकी विचारधारा, उसके ऊपर विचार करने के लिए इस विचारधारा का जो क्या हुआ, उद्भव हुआ यानी कि जन्म हुआ। तो युद्ध या संघर्ष को आमूल परिवर्तनवादी विचारधारा का आधार माना गया। मतलब जो इस विचारधारा का जो आधार है वो है युद्ध संघर्ष। अब मान लीजिए कि अगर आप किसी चीज से बहुत ज्यादा किल से हुए हैं तो आप उस चीज को, उस चीज के लिए आवाज उठाएँगे। आप जब आवाज उठाएँगे तो कहीं ना कहीं आपके आसपास और आपके सामने वाले उस चीज से बहुत ज्यादा परेशान हो जाएँगे। तो वो कहीं ना कहीं आप उन सब चीजों में संघर्ष की स्थिति उत्पन्न हो जाएगी या आपस में युद्ध हो जाएगा या ऐसी कुछ चीज हो जाएगी। तो ये क्या हुआ, ये आमूल परिवर्तनवादी उपागम का एक उदाहरण हुआ। तो देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। इस विचारधारा के समर्थकों का कहना था कि समाजशास्त्री समाजशास्त्र में शोषित, उपेक्षित, दलित या कमजोर वर्ग के लोगों के अध्ययन पर विशेष ध्यान दिया जाना चाहिए। इस वर्ग के लोगों को कभी व्यवस्था का संरक्षण नहीं मिला। मतलब जो इस विचारधारा यानी कि जो आमूल परिवर्तनवादी विचारधारा से कनेक्ट है, जो इसके समाजशास्त्री इस चीज को मानते हैं, उनका कहना था कि जो भी लोग दबे हुए हैं या जिनकी उपेक्षा की जाती है, जो शोषित वर्ग है, उनके अध्ययन पर हमें ज्यादा जोर देना चाहिए, उनका विशेष ध्यान करना चाहिए, क्योंकि इन लोगों को जो हमारी व्यवस्था होती है, व्यवस्था मतलब सिस्टम का जो संरक्षण है वो उनको नहीं मिल पाता प्रॉपरली। उनका ये मानना है किनका, समाजशास्त्री जो इस विचारधारा से कनेक्टेड हैं। एंड नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि आमूल परिवर्तनवादी विचारधारा के समर्थक अमेरिका के समाज में होने वाले भेदभावों तथा सब प्रकार के शोषण के विरुद्ध अपनी आवाज उठाते उठाते रहे हैं। तो वही बात मैंने अभी आपको बताई कि जो भी कोई चीज हम हमें इरिटेट करती है, हमें कोई चीज परेशान करती है, तो उस चीज के लिए हम ज्यादा टाइम तक उस चीज को झेल नहीं पाते हैं, हम उस चीज की आवाज उठाते हैं, तो कहीं ना कहीं उसमें फिर हम परिवर्तन करने की कोशिश करते हैं। तो वही चीज है कि आमूल परिवर्तनवादी विचारधारा के समर्थक अमेरिका में भी इस सब चीजों में जो भेदभाव होते रहे उनमें आवाज उठाते रहे हैं। इस विचारधारा ने विद्यार्थियों, हबशियों तथा बुद्धिजीवियों को काफी प्रभावित किया। मानवतावादी परिप्रेक्ष्य के अंतर्गत आमूल परिवर्तनवादी उपागम का काफी महत्व है। I hope आपको ये चीज समझ में आ गई होगी, आमूल परिवर्तनवादी विचारधारा या उपागम अप्रोच। तो ये मानवतावादी परिप्रेक्ष्य के अंतर्गत आती है। किसके अंतर्गत? मानवतावादी परिप्रेक्ष्य के अंतर्गत। फिर हम आते हैं अपना नेक्स्ट टॉपिक, प्रतीकात्मक अंतःक्रिया यानी कि सिंबॉलिक इंस्ट्रक्शंस। आप इसको इसी चीज से समझ गए होंगे, सिंबॉलिक इंस्ट्रक्शंस यानी कि किसी चीज का इशारा या कोई प्रतीक, किसी चीज को अब हम आ, कोई भी चीज जैसे कि हैशटैग बना देते हैं, हम स्माइली इमोजी बना देते हैं, तो उन चीजों को हम सिंबॉलिक कर रहे हैं। स्माइल अगर हमें किसी को भेजनी होती है तो हम इमोजी भेज देते हैं। तो वही चीज है कि सिंबॉलिक इंस्ट्रक्शंस हम कैसे करते हैं। यह अंतरक्रिया का एक ऐसा स्वरूप है जिसमें कुछ संकेतों, प्रतीकों, चिन्हों आदि का प्रयोग इस उपागम में व्यक्ति उपयोग किया जाता है। इस उपागम में व्यक्ति अथवा समूह की भाषा, हाव भाव या भाव भाविकाओं को संचार एवं पारस्परिक अंतरक्रिया का प्रमुख आधार माना जाता है। मतलब इस उपागम के अंतर्गत जो हमारे सिंबॉलिक इंस्ट्रक्शंस होते हैं हम उनको आधार मानते हैं और उन इंस्ट्रक्शंस में संकेत यानी कि इशारा आ सकता है या कोई प्रतीक, किसी का किसी चीज का सिंबल हम दे सकते हैं, कोई चिन्ह, हम कोई कहते हैं कि राइट का निशान लगा होगा आपको उस तरफ मुड़ना है, या आ, कोई भी एरो बना होगा आपको उस तरफ मुड़ना है, तो ये हो गए चिन्ह आदि का प्रयोग इस उपागम के अंतर्गत किया जाता है, तो इसका आधार माना जाता है। ठीक है, इसमें भाषा के व्याकरण या शब्दकोश में उल्लेखित अर्थ को महत्व नहीं दिया जाता है, बल्कि सामाजिक पक्ष पर विशेष ध्यान दिया जाता है। मतलब जो सिंबॉलिक इंस्ट्रक्शंस के अंदर क्या होता है कि हमारी जो लैंग्वेज होती है, हम प्रॉपर किसी से बोले कि हमें खाना खाना है, ये व्याकरण हम मतलब पहले करता फिर ये सब चीजें लगाएंगे, तो इन सब चीजों पर ध्यान नहीं दिया जाता है, बल्कि एक सिंपल सी बात कही जाती है कि अगर आपको खाना खाना है तो आप एक फूड का सिंबॉलिक उनको दे सकते हैं या ऐसे मतलब कोई भी ऐसी चीज़ जहाँ पर इशारों, संकेतों, चिन्हों से बात खत्म हो जाती है, बात समझ में आ जाती है लोगों को, ठीक है? इसमें भाषा के सामाजिक पक्ष को समझने पर ज़ोर दिया जाता है कि समाज कैसे चीज़ों को समझेगा। अब अगर किसी को आप रास्ता बताते हैं तो आप उसको ऐसे इंस्ट्रक्शंस, ऐसे सिंबॉलिक या ऐसे चिन्ह बताते हैं कि आप टी पॉइंट से मुड़ जाइएगा या आप यू टर्न लेंगे तो आपको, या आप पेट्रोल पंप से उधर चले जाइए। तो इस तरह की चीज़ें सिंबॉलिक इंस्ट्रक्शंस होती हैं जो हमारे समाज में इसको बोलते हैं क्या प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद, ठीक है। उपयुक्त उपागमों से समाजशास्त्र का मानवीय परिप्रेक्ष्य स्वतः ही स्पष्ट हो जाता है। इन सब उपागमों का विकास प्रमुखता विज्ञानवाद या विज्ञान परिप्रेक्ष्य के विरोध में हुआ, ठीक है। फिर हम पूरा निष्कर्षण कंक्लूजन्स के बाद देखते हैं कि प्रत्यक्षवादी समाजशास्त्र का अस्तित्व काफ़ी कुछ बना रहेगा और इसे समाजशास्त्र के एक प्राकृतिक विज्ञान होने के परंपरागत दृष्टिकोण का समर्थन भी मिलता रहेगा। मतलब जो ये मानवतावादी या प्रत्यक्षवादी समाजशास्त्र है, इसको as a sociology in a future में भी जो इसको समर्थन मिलता रहेगा। इसका कारण यह है कि आज औद्योगिक प्रौद्योगिकी इंडस्ट्रियल टेक्नोलॉजी की मांग इसी दिशा में है। अब जैसे कि आपने देखा होगा कि बहुत सारी चीज़ें कंप्यूटर पर ही होने लगी हैं, तो ये एक प्रौद्योगिकी समाजशास्त्र हुआ, यानी कि प्रौद्योगिक इंडस्ट्रियल टेक्नोलॉजी की मांग है ये, तो ये कहीं ना कहीं इनको समर्थक मिलता रहेगा। ये विज्ञानवादिता से रिलेटेड है। मानवतावादी परिप्रेक्ष्य में संबंधित समाजशास्त्रियों का प्रभाव भी जारी रहेगा और यह बात इस आधार पर कही जा सकती है कि महाविद्यालयों और विश्वविद्यालयों के पाठ्यक्रम एवं पाठ्य पुस्तकों में गुणात्मक पद्धति पर ज़ोर दिया गया है। जैसे कि गुणात्मक पद्धति में आपने देखा होगा कि किसी के बारे में हम पता लगा रहे हैं तो हम उसकी प्रश्नावली या अनुसूचित या हम उनको अनुसूची बनाते हैं, हम उनकी प्रश्नावली करते हैं, उनको साक्षात्कार करते हैं, तो ये सारी गुणात्मक पद्धतियों के अंतर्गत आती हैं जिसमें हम मूल्यांकन करते हैं। इसके अलावा समाजशास्त्र की कई राष्ट्रीय या क्षेत्रीय स्तर की गरीबों गरीबों जैसे कोई गरीब हैं या काले हैं, गोरे हैं, लोगों, निर्जाति अल्पसंख्यकों के बारे पर विचार किया जाता है। जो इसके अलावा समाजशास्त्र की कई ऐसी राष्ट्रीय क्षेत्रीय व्यवस्था रही हैं जिनके अंदर ऐसी चीज़ों का अध्ययन किया जाता है या विचार किया जाता है कि ये अल्पसंख्यक हैं या दलित वर्ग इतना है या मतलब ऐसी चीज़ों पर ज़ोर दिया जाता है। मानवतावादी समाजशास्त्र का अस्तित्व बना रहेगा। मानवतावादी समाजशास्त्र इसलिए बना रहेगा क्योंकि जो मानवतावादी समाजशास्त्र है या मानवतावादी परिप्रेक्ष्य है वो समाज में जो मानव से जुड़ी हुई चीज़ें हैं उन पर अध्ययन करता है।
ऐसी संभावना है कि निकट भविष्य में वैज्ञानिक एवं मानवतावादी दोनों ही परिप्रेक्ष्यों का महत्व बना रहेगा। किसी एक परिप्रेक्ष्य की दूसरे पर पूर्ण विजय की संभावना नहीं है कि कोई एक दूसरे से आगे निकल जाएगा। तो फ्रेंड्स, इस चैप्टर में हमने पढ़ा था वैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य और मानवतावादी परिप्रेक्ष्य के बारे में। तो आई होप आपको ये चैप्टर अच्छे से क्लियर हो गया होगा। मैं आपको फिर से रिवाइंड कर देती हूँ एक बारी कि हमने इस चैप्टर में पढ़ा प्रतीकात्मक अंतर्क्रियावाद यानी कि सिंबॉलिक और आमूल परिवर्तनवादी उपागम, प्रघटना शास्त्र यानी कि फिनोमिनोलॉजी, और उसके बारे में हमने पढ़ा मानवतावादी मानवीय परिप्रेक्ष्य के अंतर्गत जो भी ये सारी चीजें आई। और फिर हमने पढ़ा वैज्ञानिक समाजशास्त्र का मानवतावादी परिप्रेक्ष्य के बारे में हमने पढ़ा। फिर हमने पढ़ा समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य को समझने के लिए उनके उदाहरण, वैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य पढ़ा हमने, और समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य क्या होता है ये पढ़ा हमने। तो फ्रेंड्स, ये तो समाजशास्त्री परिप्रेक्ष्य चैप्टर जो कि खत्म हो चुका है। तो वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा और नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे। Thank you so much.